अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे gehukeaatekanasta। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। बच्चों को दीजिए बना के उनके लंच बॉक्स में, बहुत ही हेल्दी भी है क्योंकि ये गेहूं के आटे का है। अच्छा, ये मैंने एक कप के उतना गेहूं का आटा लिया था, इसको इस बाउल में ऐड कर देंगे। दो टेबल स्पून की उतनी मैंने सूजी ली है। सूजी से बहुत क्रिस्पी नाश्ता बनेगा ये, आप इसको ज़रूर डालिए, इसको स्किप नहीं करना है। इसको भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून की उतनी रेड चिल्ली फ्लेक्स ली है, इसको भी इसमें डाल देंगे हम। और दो से तीन टेबल स्पून के उतना मैंने हरा धनिया लिया है, इसको फाइनली चॉप कर लिया है, इसको भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हम इसके अंदर। अब हम इसके अंदर दो टीस्पून के उतना हम इसके अंदर ऑयल ऐड कर देंगे और हम इस बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा आटा हम इसमें से साइड में निकाल लेंगे, तो उसका यूज़ हम बाद में करेंगे। इसमें से आप थोड़ा सा आटा निकाल लीजिए, बाद में यूज़ करना है। अब हम इसका डो बना लेंगे। ये देखिए मैंने इस तरह से इसका डो बना लिया है। अब हम इस डो को रख देंगे साइड में। एक बाउल लिया है, ये मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, इनको मैंने अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है। आप भी इस तरह से ग्रेट कर लें, इससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। ये तीन से चार हरी मिर्च ली हैं, इसको मैंने फाइनली इस तरह से चॉप कर लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर लें। हाफ़ टी स्पून के उतना ज़ीरे का पाउडर लिया है, ये मैंने half teaspoon red chilli powder लिया है। और हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून के उतना मैंने ये चाट मसाला पाउडर लिया है। हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून अमचूर का पाउडर। अब हमने इसके अंदर ऐड करना है half teaspoon red chilli flakes, half one four teaspoon के उतना गरम मसाले का पाउडर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे और थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे इसके अंदर। नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखिएगा क्योंकि हमने इसके अंदर चाट मसाला भी ऐड किया है और आटे में भी नमक है, तो इसलिए आप नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम रख लें। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे बैटर को। और अच्छा, ये थोड़ा स्पाइसी होता है ना, तो खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर लें। अब हमने ये जो आ, ये जो आटे का डो बनाया था, अब हम इसको एक रोटी की तरह बेल लेंगे। रोटी की तरह बनाने के बाद इसको हमने ज़्यादा पतला या मोटा नहीं रखना है, रोटी से बस थोड़ा सा मोटा रखना है। और ये हम इसके ऊपर आलू का बैटर डाल देंगे। जो भी हमने आलू का बैटर बनाया है, हम इसको स्प्रेड कर देंगे पूरी रोटी के ऊपर अच्छी तरह से चम्मच की हेल्प से। इस तरह से आप इसको पूरा फैला लें। अब हमने इसके ऊपर डालनी है हरी मिर्च की चटनी। ये मैंने हरी मिर्च और हरे धनिए की चटनी बनाई है, इसको हम इसके अंदर थोड़ा सा ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरह से पूरे ही रोटी पे स्प्रेड कर लेंगे। केचप लिया है ये मैंने, केचप भी इसके ऊपर ऐड करेंगे और इसको भी अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे चारों साइड से। अब हम इसको फोल्ड करेंगे, नीचे से आहिस्ता आहिस्ता दबाकर इसको अच्छी तरह से फोल्ड कर लें।
इस तरह से आप फोल्ड जब कर लेंगे पूरा रोल टाइप में बन जाएगा और आप इसको फोल्ड करने के बाद थोड़ा सा दबा लें ताकि कहीं की भी साइड खुली ना रहे, कोई भी फीलिंग बाहर नहीं आ जाए, इसलिए हमने इसको थोड़ा सा प्रेस कर लेना है हल्के हल्के हाथों से। अब हम इसको करेंगे कट। इस तरह से आप इसको कट कर लें पीसीस में। पीसीस को हमने ज़्यादा मोटा या पतला नहीं रखना है, एक ही साइज़ के पीसीस रखने हैं हमने सारे। देखिए इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम एक एक पीसेस को उठाएंगे और इस तरह से हाथों से प्रेस कर लेंगे, मतलब दबा लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि ये, ये आटे आटा है तो इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, नहीं तो ये अंदर से कच्चा निकलेगा। अच्छा, ये वही बैटर है जो हमने आटे में से निकाला था। अब हम इसके अंदर हाफ टी स्पून कितना हल्दी ऐड कर देंगे। अब हम हल्दी ऐड करने के बाद अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इसका थोड़ा पतला सा बैटर बना लेंगे। बैटर बनाने के बाद अब हम इसको एक एक पीस उठाएंगे। अब हम इस बैटर के अंदर ऐड करेंगे और हम ऑयल के अंदर फ्राई कर लेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक एक पीसेस को इसके अंदर ऐड करते रहेंगे। ये देखिएगा, अच्छी तरह से इसको डिप कर लें और इसको हमने ऑयल के अंदर ऐड कर देना है। सारे पीसेस हमें इसी तरह से ऐड कर देना है और ये हमने मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, फ्लेम को हाई नहीं रखना है क्योंकि ये आटा जो है वो कच्चा है, तो हमने मीडियम फ्लेम पर करना है ताकि ये अच्छी तरह से क्रिस्पी टाइप में फ्राई हो जाए। इस तरह से हमने इसके ऊपर एक गोल्डन सा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। ये देखिए गोल्डन सा कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेंगे बाहर। अब ये देखिएगा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बनाया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आपके घर कोई मेहमान आए या बच्चों को लंच बॉक्स में देना है या स्नैक्स में खाना है तो आप इसको ज़रूर बना के खा सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।